दुनिया की तट रेखाएं आश्याना है विविद पर्यावरन प्रणालियों का समुद्र की सतह और लहरों में पड़ोत्री और मौसम से जुड़ी अन्य घटनाओं में बदलाव प्रिथ्वी की प्राकृतिक प्रक्रिणा और इनके कारण तटों के आकार में परिवर्टनाया है जिससे रेतीले इलाखे, मौहाने, दलदली इलाखे और लगून बने हैं मौहानों में ताजे पानी और समुद्र के खारे पानी के मेल से ऐसी अनूठी प्रजातियां पनपती हैं जो इस खारी परियावरण प्रणाली के मताबिक ढल गई हैं नमकीन दलदली इलाखों और लगूनों में भी अनेक तरहां के पेड़ पौधे, जीवजन्तु और कीट पलते हैं ये समुरिध लेकिन नाजुक परियावरण प्रणालियां दुनिया की तट्रेखाओं के लगभग 13 प्रतिशत हिस्से में मौचुदे लगून उथले खारे पानी वाले ऐसे क्षेत्र होते हैं जो जमीन या रेतीले इलाखों की संक्री पट्टियों के जरिये गहरे सागर से अलग होते हैं और इन में प्राकृतिक उप खाड़ियां हो भी सकती हैं और नहीं भी लगून वाले परियावरण तटिये जल्राशियों से कई तरह से भिन्न होते हैं लगून के तापमान समुद्र की तुलना में कहीं ज्यादा अलग-अलग तरह के होते हैं लगून की उत्री जलराशी दिन के दोरान सूरज की किरणों के कारण आसानी से गर्ब हो जाती है और रात में ये बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है लगूनों का खारापन भी अलग-अलग होता है भारी वर्षा की मजए से लगून के पानी में खारापन कम हो जाता है इस से इन में मौजूद समुद्री जीवों की मौजूद्गी भी प्रभावित होती है और ये खारे पानी के मुदाविक ढ़ले की प्रजातियों के योग यबन जाते है नदियों और जलधाराओं के जरिये जो पानी जमीन से होकर बहता है वो भी लगून के खारेपन को कम कर देता है भारत और बंगलादेश की सीमा से भारत का पूर्वी तट दक्षण में कन्या कुमारी तक भैला है जो लगभग 2545 किलो मीटर लंबा है इस तट पर बहुत से मुहाने, खारे पानी वाले लगून, कोरल रीफ और समुद्री घर पथवार वाले मुहाने मुझूद है तटिये परियावास परियावरण के नजरिये से क्रियाशील है और यहां अनेकों तरहां के जीव पाए जाते हैं भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों के साथ साथ करीब 17 लगून है मचली पालन के लिहास से ये इलाके महत्वपून हैं ये कई तरह की कवचवाली और फिन वाली मचली प्रजातियों की नर्सरी की भूमिकाने भाते हैं चिलिका भारत के अनूठे लगूनों में से एक है और ये उडिसा के पूर्वी तट पर महानदी दर्या के मुहाने परिस्थे थै माना जाता है कि सदियों पहले ये बंगाल की खाड़ी का एक हिस्सा था और समुद्र की लहरों और बहावों ने तर्ट रेखा के आसपास धेर सारीत जमा कर दिया जिससे इस लगून का निर्मान दूआ यहां ताजा पानी, खारी और समुद्री पर्यावरण प्रणालियां एक साथ मौजूद ही और एक दूसरे पर निर्मार भी हैं जिससे ये चील अनूठी बन जाती है ये एशिया का सबसे विशाल खारे पानी का लगून है इसे अनूठा बनाता है ताजे पानी और खारे पानी का मेल जो अलग-अलग तरहां की पर्यावरण प्रणालियों की रचना करके बहुत सी प्रजातियों को आशियाना उपलब्द करा दी है चिलिका जील समुदर से एक 29 किलोमीटर लंबी अनियमित जलधारा के ज़गे जोई है और इसमें कई छोटे रेतीले द्वीब हैं जैसे की नाला बाना जील के अंदर मौजूद ये दलदली इलाका एक मशूर पक्षी अभयार अन्य है और इसकी तरफ सबसे बड़ी संख्या में प्रवासी और भारती पक्षी आकरशित होते है जील में मौजूद नाला बाना क्वीब पूरे मौनसून के दौरान पानी में डूबा रहता है और सरदियों के दौरान जब इसका पानी घटने लगता है तो ये घोसले बनाने के लिए एक सुरक्षित और उप्युक्त जगह बन जाती है इसी समय प्रवासी पक्षियों का पहला समूग भी यहां पहुचता है और इसे सरदियों के दौरान अपना आश्रे स्थल बनाता है यहां हर साल दस लाग से ज्यादा प्रवासी पक्षि आते हैं यहां इस्थानी और प्रवासी दोनों ही प्रकार के जल पक्षियों की जबरदस्ट विविधता नजर आती है इसलिए पक्षियों के दर्शन करने वाले लोगों के लिए चिलिका चील इतना लोकप्रिय इस्थान है चिलिका फ्लेमिंगो पक्षियों की प्रजनन करने पारी दुनिया की सबसे विशाल कॉलोनियों में से एक है इनने से कुछ तो इरान और कच्छ के रंज जैसी दूर दरास जग्वों से यहां आते हैं अपनी सम्रिद्ध जै विविधता के कारण चिलिका को 1981 में रामसर साइट का दर्जा दिया गया जिसका मतलब यह है कि इसे अंतर राश्ट्री महत्ववाला दल्दली इलाका घोशित कर दिया गया है बदकिस्मती से मच्वारों की आबादी का दबाव और जील के आसपास सेलानियों के रहने तथा इस अभया रणने को देखने के कारण इस लगून पर जबरदस्त दबाव पड़ा है अनुमानों के अनुसार हर साल पचास से ज्यादा नदियों, जलधाराओं और वर्षा की कारण करीब 3,65,000 टन तलचट जील में पहुँच जाती है इस से जील का क्षेतर घट गया है और प्राकरतिक उप खाड़ी का दम उड़ जाने से समुद्र से इसका संपर्क तूट गया है इस से यहां के खारेपन में कमी आई है और इस अनोखी परयावरण प्रणाली से कुछ समुद्री और खारेपानी वाली प्रजातियां खत्म हो गई है खारेपन में कमी की वजह से ताजे पानी में पनपने वाली खरपतवार प्रजातियां फैल रही है और वे कई मचलियों के चरने वाले और प्रजरन वाले स्थानों को सीमित कर रही है दुरलब और खत्रे से घिरी प्रजादियों में इरावदी डॉल्फिन, ग्रीन सी टर्टल, ब्लैक बक, शामिल है और ये सब ही इस पर्यावास में एक महत्वपून भूमिका निभाती है सेलानियों और पर्यावरण वादियों दोनों के लिए चिलिका जील की एक खासियत है, यहां की इरावदी डॉल्फिन लेकिन बदकिस्मती से पिछले कुछ बरसों के दोरान इन डॉल्फिनों के सामवी एक बड़ा खत्रा पैदा हो गया है दुनिया में इरावदी डॉल्फिनों की कुल तादाद एक हजार से भी कम बताई जाती है परियावरण की तबाही और खारापन कम होने की अलावा डॉल्फिनों की मौत की मुख्य वज़े हैं सैलानियों और मच्वारों की मेकेनाईस नावें और प्रपेलर डॉल्फिने मचलियां खाती हैं, इसलिए वो जाल में फंसी मचलियों की तरफ आकरशित होती है और अक्सर वो भी जाल में फंस जाती हैं, जिससे उनका दम घोट जाता है इन में से बहुतों की जान, जील में चलने वाली मेकेनाईस नावों के प्रपेलर से टकराने के कारण होती है चिलिका डिवलप्मेंट अथॉरिटी डॉल्फिनों को बचाने के लिए लगातार एक अभियान चलाती रही है चिलिका में इंजिन से चलने वाली नावों के लिए विशेश डिजाइन वाले प्रोपेलर गार्ड लगाने और डॉल्फिनों को देखने से संबंधित दिशा निर्देश जारी किये गए हैं आज करीब 800 नावे डॉल्फिन को दिखाने के लिए जील में उतरती हैं पर ये अलग लग जगों पर होती हैं ये एक ही जगा पर नहीं होती ये फैली हुई होती हैं लेकिन फिर भी इनकी मौजूदगी है वो जीवों के लिए मुश्किल की वज़ा है तो अब उन लोगों ने ये फैसला किया है कि ये उन जगों की पहचान करेंगे जहां आम तोर पर डॉल्फिन नजर आती है हम वहां स्थानी स्थम्भ बनाएंगे वो इस बात पर सहमत हो गए हैं कि उन स्थम्भों से आगे कोई मेकनाइस्ट बोट नहीं जाएगी Wildlife Institute of India ने डॉल्फिनों को देखने के सिलसले में एक नियमावली बनाई है और ये लोग उसका पालन करने को राजी हो गए हैं इन कोशिशों से चिलिका में मरने वाली डॉल्फिनों की तादाद में कमी लाने में मदद मिली है ये दल्दली इलाका बहुत से जीव जन्तों के साथ साथ ताजे पानी की अने को मचलियों और जींगों को पनपने में भी मदद करता है इस लेक में हैरिंग और साडीन मचलियों की भी खासी बड़ी तादाद है Zoological Survey of India ने यहां मचलियों की करीब 217 प्रजातियों की पहचान की है सरीस रुपों और उभैचर जीवों की भी लगभग 37 प्रजातियां यहां मिलती है इस इलाके में एक सदी से भी अधिक समय से रहने वाले लोगों के लिए मचली पकड़ने का काम एक पारम पर एक पेशा और रोजी का जरिया रहा है नमक वाली सूखी मचलियां, अंडे और चोटी मचलियां, विशेश कर हिलसा और जीगे यहां की लोगों की आमदनी का एक मुख्य स्रोट है गर्मियों के महीनों में जब ज्यादा मचलियां नहीं होती और जील सिकुड जाती है तो उसकी सूखी तली का इस्तिमाल, चावल या बाजरा उगाने के लिए किया जाता है लेकिन मच्वारों के लिए जीवन हमेशे से इतना मुश्किल नहीं था 1980 के दशक की शुरुआत तक मचलियों को पारंपरिक तरीखों से पकड़ा जाता था जैसे की जालों, स्थानिय तोर पर बनी नावों और बास के फंदों के जरीए पकड़ी गई मचलियों को मच्छवारों, नाओ के मालिकों और जाल के मालिकों के बीच बाटा जाता था ये एक वहनी चक्र था हर चरण में समुदाय का सहयोग साफ नजर आता था लेकिन जींगों का निर्यात शुरू होने से बाजार में तब्दी लिया था नाइलॉन के बेहद महीन जाल इस्तिमाल होने लगे ये जींगों के लिए बनाए गए थे लेकिन इन में छोटी, कम उम्मर मचलियां भी बस जाती थी जींगों को निकाल लिया जाता था जबकि अन्य प्रजाती की मचलियों को कच्रे के तौर पर फेंग दिया जाता था जिन में ज्यादतर कम उम्र की मचलियां होती थी इस से मचलियों की तादाद में कमी आई उसके बाद आई मोटर बोट ये पारमपरिक तरीखों के मकाबले बहुत कम समय में बहुत सारी मचलियां पकड़ लेती थी और कुछ तो जील के सतह को ही खोड डालती थी जिससे न केवल तली में रहने वाले जीव मारे गए बलकि जील की तली भी बरबाद हो गई इंजन से चलने वाली ज्यादतर नौकाओं के मालिक मचवारा समुदाय से बाहर के लोग हैं इन में से कुछ गोलगाता के और अन्य उड़ीसा के कई शहरों से हैं हद से ज्यादा मचलियां पकड़ने, प्रदूशन, काद जमने और जील में होने वाले रासायनिक बदलावों के कारण यहां पकड़ी जाने वाली मचलियों की तादाद घट रही है और उस से मचवारों की रोज मर्रा की आजीविका प्रभावित हो रही है प्रदूशक तत्वों ने इस जील की नाजुक परियावरन प्रणाली के हाइडरोजन आयन संतुलन को खतरनाक स्तर तक गिरा दिया है जील के आसपास और उसके अंदर मनोरंजन से जुड़ी कते मिधियां बेतरतीब तरीखे से चलाये जाने की कारण हालाद और बत्तर हो रही है चिलिका उडिसा का गौरव है और ये एक ऐसा विरासत इस्थल है जिससे अपनी अनूठी पर्यावरण प्रणालियों के कारण पूरी दुनिया में जाना जाता है मगर अब इसमें बहुत ज्यादा बदलावा चुका है इससे न केवल एक नाजुक पर्यावरण प्रणाली प्रभावित होई है बलकि बहुत सारी दुरलब और खत्रे से घिरी प्रजातियां भी विलोपन की दिशा में बढ़ रही है चिलिका एक ऐसा दल्दली इलाका है जिसे हम गमा नहीं सकते और प्रित्वी पर मौजूद इस विरासत को बचाने और इसे सुरक्षित रखने के लिए कई कदम उठाने की जरूरत है संरक्षन और प्रबंधन के हिसाब से ये पूरा दल्दली इलाका है भारत सरकार के लिए एक प्राथमिक्ता वाला क्षेत्र है लेकिन इसके लिए लोगों के सहयोग की भी तुरन तावश्यक्ता है जील का ज्यादा तर प्रदूशन हमारी और कुछ एक व्यवसायों में होने वाली कारोबारी गतिविधियों की देन है चिलिका खत्रे में है चिलिका डिवलप्मेंट अथौरिटी परियावरण विदों और नागरिकों को इस अनूठे परियावास को बचाने के लिए मिलकर काम करना होगा ताकि मचली पालन और अक्वा कल्चर के वहनीय विकास और वन्य जीवों के समरक्षन को सुनिश्चित किया जा सके नियंतरित एको टूरिजम को बढ़ावा देने से स्थानीय लोगों के आर्थिक कल्यान को बढ़ावा मिला है और साथ ही इस से इस परियावास की प्रबंधन और देखरेख के लिए पैसा भी मिला है वीपों और पक्षियों के परियावासों को बहाल करने और परियावरणिय प्रभाव आकलनों की मदद से जील के स्तर को खायम रखने से जील की सेहत को धीरे धीरे बहाल करने में मदद मिली है हम सन 2000 में एक मुहाने को खोलने गए थे इस से जील की परियावरण प्रणाली में काफी सुधार आया अब इस बात को करीब 13 साल हो गए हैं और इन बरसों के दोरान हमने पया है कि जील की परियावरण प्रणाली ने खुद को पहाल किया है उसकी जैव विद्धा में काफी सुधार हुआ है जील की उतपादक्ता उसकी पानी की क्वालिटी और उसकी फ्लेगशिप में भी बहतरी आई है चिलिका डिवलप्मेंट अथॉरटी ने नदियों द्वारा लाई जाने वाली तलचट को नियंतरित करने की भी कोशिश की है ऐसा उसने जील की तली से गाद को निकाल कर किया है सडकों और बेहतर बुनियादी सुविधाओं के निर्मान के जरिये जील के इर्द गिर्द रहने वाले समुदायों के सामाजिक आर्थिक विकास को बढ़ाने के लिए भी प्रयास किये गए है इस पर्यावरण में प्रदूशन को घटाने के प्रयास किये जाने चाहिए ये सुनिश्चित किया जाए कि जो लोग इस जगा को देखने आते हैं वो जील में और उसके आसपास के क्षित्र में कचरा न पहलाए यदि चिलिका जील को एक मौका दिया जाएगा तो वो फिर से अपनी मूल शान को हासिल कर लेगी और स्थाई रूप से एक अंतराश्ट्रिय विरासत और गंतव्य बनी रहेगी